बच्चों फर्ज करो कि आप एग्जाम सेंटर के अंदर बैठे हुए हो, अपने पेपर को दे रहे हो और सारे क्वेश्चंस आपको आते हैं, उसके बावजूद भी आपके क्वेश्चंस छूट जाते हैं। कारण पता है आपको? आप बोलोगे कि सर शायद टाइम की कमी की वजह से, लेकिन टाइम की कमी का वजह देना यह बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि आपको क्वेश्चन आंसर आते हैं फिर भी आप स्ट्रैटेजी क्योंकि आपकी बनी हुई नहीं होती है, आपका फोकस शायद ये होता है या बचपन से एक स्ट्रैटेजी पे चल रहे होते हो कि सीरियली हमें चलना है, और इस वजह से आपके काफ़ी चीज़ें मिस हो जाती हैं, या कह लीजिए कि जो ज़्यादा नंबर वाले क्वेश्चंस होते हैं उनको आप जब तक अटेम्प्ट कर रहे होते हैं या करने वाले होते हैं तब तक या तो समय निकल जाता है या फिर आपके पास समय कम बचता है, है ना। तो गाइज ये आज का जो इंपॉर्टेंट सेशन है ये आप लोगों के ऑन डिमांड पे मैं बना रहा हूं। CBSE का ऑफिशियल Blueprint जो है Class 10 English का, ये अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। हजारों बच्चे मुझसे पूछते हैं बच्चों कि सर Blueprint क्या होता है, इसे हमें क्यों जानना चाहिए। वैसे जिनको पता है वो इसको खोजते हैं, जैसे ही वो क्लास 10 ट्वेल्थ में जाते हैं या टर्म 1 उनका शुरू होता है या Term-2 शुरू होता है या कुछ भी शुरू होता है, तो उनका पहला क्वेश्चन होता है यार Blueprint क्या है, चैप्टर वाइज वेटेज क्या है, क्योंकि इससे यह पता चलता है Blueprint से कि भाई हमें फोकस कहां देना है, 2 नंबर वाले क्वेश्चंस कितने आने वाले हैं, 3 वाले कितने आने वाले हैं, 4 या 5 वाले कितने हैं, किस पे हमें ज्यादा फोकस करना है, किस लेसन पे हमें कम करना है, किस लेसन से ज्यादा क्वेश्चंस आएंगे और किस लेसन से क्वेश्चन नहीं आएंगे या बहुत कम नंबरों वाले आएंगे। तो गाइज इन सभी चीजों को जानना है अगर तो आपको Blueprint समझना पड़ता है। तो अभी जैसे कि अभी आप देख रहे हो कि हम लोग ऑफिशियल Blueprint को देखेंगे इंग्लिश के, जो कि आपका ऑन डिमांड था। तो जल्दी से चलते हैं और मैं वहां आपको ले चलता हूं ऑफिशियल Blueprint English पे, ठीक है। तो आगे बढ़े इससे पहले आप अपने आपने Term-2 के पेपर को समझ लिया होगा कि भाई आपका जो पेपर है वो किस तरह से रहने वाला है। पहला मैं आपको बता दूं, आपका पेपर जो है वो 3 सेक्शंस में बटा हुआ है, ए बी एंड सी, ठीक है, जिसमें कि सेक्शन ए जो है वो रीडिंग स्किल है जो कि 10 मार्क्स का है। सेक्शन बी है राइटिंग स्किल्स विद ग्रामर, जिसे आप शॉर्ट में ग्रामर बोल सकते हो, ये भी 10 नंबर का होता है। और सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं लिटरेचर पार्ट से, जो कि 20 मार्क्स का है। टोटल मिलाकर के आपके हो जाते हैं 40 मार्क्स और 10 मार्क्स आपका आगे जाकर के आता है इंटरनल में, ठीक है। तो ये है आपका पेपर का, जो आपका पेपर का स्ट्रक्चर होगा, स्ट्रक्चर पेपर पैटर्न 2022 का क्लास 10th का, वो कुछ ऐसा दिखेगा 10 10 20। तो अब बड़ा सवाल आता है कि यार हमें किस पे ज्यादा फोकस करना है या कौन से चैप्टर हमारे लिए इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो अब मैं आपको वहां लेके जाऊंगा जहां से आप देख पाओगे कि 2 नंबर वाले या 4 नंबर वाले क्वेश्चंस कितने हैं, आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं और किस तरह से अटेम्प्ट करने हैं। लेकिन आगे बढ़े इस वक्त ये ज़रूरी है कि हमारे मेहनत के लिए, आपके साथ के लिए एक लाइक बनता है। पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हो तो डू सब्सक्राइब द चैनल. आपको इस चैनल के अंदर में जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, ब्लूप्रिंट्स हैं, मार्किंग स्कीम है, वेटेज सिस्टम है, कुछ भी है, वो सब आपको मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अब हम चलते हैं जल्दी। तो अब हम लोग देख रहे हैं गाइस कि ये जो आपका पेपर बटा वो कैसा बटा, किस तरह से आपके क्वेश्चन जो है वो आने वाले हैं आपके Term-2 पेपर में, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा कि अभी आप देख सकते हो कि मैंने अभी जो बताया सेक्शन ए बी सी, ठीक है। तो यहां सेक्शन ए बी सी, अब आप यहां देखो कि किस तरह से क्वेश्चंस आ रहे हैं। डिस्कर्सिव पैसेज यहां पे है और ये देखो आपका दो नंबर वाले क्वेश्चंस, तीन नंबर वाले, चार नंबर वाले, पांच नंबर वाले, ठीक है, दो तीन चार और ये पांच नंबर। अब यहां पर डिस्कर्सिव पैसेज की जब हम बात करते हैं बच्चों, तो यहां पे पांच नंबर का इससे एक क्वेश्चन आता है जो कि आपको अच्छे से आराम से मिल सकता है, कोई खास इश्यूज इसमें नहीं रहते हैं, ठीक है। देन यहां पर केस बेस्ड फैक्चुअल पैसेज एक आता है जिसमें के भी जिसमें भी पांच नंबर रखे हुए हैं, यानी कि आप समझ सकते हो it's very much important. Analytical paragraph में भी यहां पे पांच नंबर का देखो एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपको देखो आइडिया मिल रहा होगा कहां से किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं। देन यहां पे आता है नेक्स्ट पार्ट आता है लेटर पार्ट, ठीक है। तो पैराग्राफ या लेटर, इसमें से आपको एक अटेम्प्ट करना है और लेटर आपको दो तरह के आपको यहां पे आ रहे हैं, एक तो इंक्वायरी वाला, ठीक है, और दूसरा ऑर्डर वाला, ठीक है, जो मैं पहले दे चुका हूं, आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो देख लीजिए, मैं दोबारा भी उसको डालने वाला हूं क्योंकि बहुत बच्चों का डिमांड था सर कुछ फॉर्मेट आप स्पेशल वे में करवा दीजिएगा, तो वो मैं आपको करवाऊंगा। तो इंक्वायरी या ऑर्डर वाले जो आपका लेटर आएगा इसमें भी आपके पांच मार्क्स के क्वेश्चन बने हुए हैं। अब नेक्स्ट आते हैं ग्रामर पोर्शन, ठीक है। ग्रामर पोर्शन मतलब ग्रामर से आपका तीन नंबर का एक क्वेश्चन है और यहां पर दो नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है। अब यहां पे नेक्स्ट पार्ट जो हम आ रहे हैं इसको जल्दी से हम समझते हैं। देखो यहां पे जैसा कि अभी आपने देखा था लिटरेचर पार्ट जो है वो आपका वो 20 मार्क्स का टोटल है, ठीक है। तो दो नंबर वाले जो क्वेश्चंस होंगे इसमें आपको सात क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपको छह करना है, यानी कि ये हो गए बारह। और चार नंबर वाले तीन क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से आपको करना है दो, यानी कि ये हो गया टोटल एट, और इन दोनों को अगर आप ऐड करते हो तो ये हो जाएगा ट्वेंटी। तो यहां ध्यान क्या रखना है कि दो नंबर वाले सात क्वेश्चंस हैं लेकिन आपको अटेम्प्ट कितना करना है छह। I know, I hope कि आप लोग इसको समझ गए। चार नंबर वाले तीन क्वेश्चंस आएंगे लेकिन आपको अटेम्प्ट करना कितना है दो, ठीक है। तो ये है टोटल। अब यहां देखो जैसा कि अभी आपको पता है बच्चों कि इंग्लिश की जब आप बात करते हो तो आपके दो बुक्स हैं क्लास टेंथ में, फर्स्ट फ्लाइट और फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, ठीक है। तो यहां पे देखो फुटप्रिंट जो फर्स्ट फ्लाइट वाला पॉइंट है, लेस आपका बुक है, इसमें से यहां दो दो नंबर वाले आप देख रहे देख पा रहे होंगे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, जैसे कि first flight the sermon at Benares से यहां दो नंबर का एक क्वेश्चन है, देन पोएट्री एनिमल्स यहां एक, यहां पे यहां से भी दो नंबर का आ रहा है, देन अमांडा से आ रहा है दो नंबर का एक question, poetry the tale of custard the dragon से आ रहा है दो नंबर का एक क्वेश्चन, और द प्रपोजल इससे भी आ रहा है जो कि प्रो सेक्शन का है, इससे भी आ रहा है दो नंबर का एक क्वेश्चन। ठीक है, अब अगर हम आगे की बात करें, ठीक है, आगे की हम बात करें तो यहां पर देखो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट से अब क्या हो रहा है, यहां द नेकलेस से भी आपको पूछ रहा है दो नंबर का एक क्वेश्चन, और द हैक ड्राइवर से भी आपको पूछ रहा है दो नंबर का क्वेश्चन। ठीक है, तो फिर से वही बात याद रखनी है आपको कि सात टोटल क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, दो नंबर वाले कितने आपको अटेम्प्ट करने हैं, छह आएंगे कितने, सात। ठीक है, अब आप जल्दी से चलो आगे। अब यहां जब आप आगे चलते हो तो बच्चों यहां पे देखो, यहां पे आपको footprints without feet, Bholi and the making of a scientist, यहां पर आपका चार नंबर वाला जो है वो एक क्वेश्चन आ रहा है। एंड देन आपका प्रोज सेक्शन से ग्लिम्स, फर्स्ट फ्लाइट से द ग्लिम्सेस ऑफ इंडिया, यहां से आपका आ रहा है एक, और यहां से फर्स्ट फ्लाइट द प्रपोजल से चार नंबर का एक क्वेश्चन आ रहा है। और जैसा मैंने अभी अभी आपको बताया था, चार नंबर वाले आपको दो ही क्वेश्चंस करने हैं, जबकि आपको मिलेंगे तीन, तो यहां पे आपका आठ नंबर यहां बनेगा। ठीक है, तो गाइज देखो यहां पे अभी आपने क्या सीखा, अभी आपने सीखा कि अगर मुझे पता हो कि मुझे स्ट्रक्चर्ड वे में कैसे जाना है, कहां जाना है, किस तरह से किन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, so this makes the life <coughs> very much easier. तो हमें वही चीज करना है और अपने पूरे फोकस को हमें इस चीज पे उतार के लाना है। ये ऑफिशियल Blueprint है जो मैं आपके लिए अवेलेबल करा रहा हूं यहां पे इस वक्त, और आप लोगों को पूरी तरह से इसको फॉलो करते हुए चलना है। ठीक है, अब रही बात अदर ब्लूप्रिंट्स की, तो मैं कई बुक जो ब्लूप्रिंट्स हैं, वेटेड सिस्टम है चैप्टर वाइज, वो मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूं। नहीं देखा जल्दी से जाओ, सबके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, आप जाओ, ब्लूप्रिंट्स देखना है ब्लूप्रिंट्स देखो, सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए वो ले लो, लेकिन ज्यादा से ज्यादा देखो और वीडियो को शेयर करो। ठीक है, सो ये मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है। एंड वंस अगेन जो मैं आपसे कहना चाहूंगा वो ये कि भाई ये सारी चीजें जो बन रही हैं ये सिर्फ और सिर्फ मैं बना रहा हूं आपके लिए। ठीक है, so please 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 video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। आपका एक लाइक, एक कमेंट, एक सब्सक्राइब हमें बहुत मोटिवेट करता है। So please motivate us and yes, video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This all from my side. अभी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, तो बने रहिए मेरे साथ में। जय हिंद, जय भारत।